नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar वासियों को अभी नहीं मिलेगी ठंड से राहत, सूबे के सभी जिलों में बनेंगे पर्यटन केंद्र। Bihar में mobile app के जरिए मिलेगी सड़क दुर्घटना की पूरी जानकारी। Bihar के इन सात railway स्टेशनों से यात्रा करने में होगा extra खर्च। Corona से जान खोने वाले मरीजों की होगी वेरिएंट जांच। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। सूबे के सभी जिलों में बनेंगे पर्यटन केंद्र। Bihar के किसी भी जिले में अगर आप घूमने के लिहाज से जाते हैं तो आपको घूमने फिरने और पर्यटन स्थल से जुड़ी सभी जानकारी आसानी से मिल जाएगी और ये सब पर्यटन सुविधा केंद्र के जरिए संभव होगा, जिसे अब Bihar के सभी अड़तीस जिलों में खोलने की तैयारी हो रही है। आपको बता दें कि राज्य सरकार का पर्यटन विभाग सभी जिलों में यह केंद्र खोलने वाला है, जिसके लिए जल्द ही तैयारी की जाएगी। बता दें कि इन केंद्रों पर उस जिले के सभी पर्यटन केंद्रों की जानकारी के साथ ही वहां रहने, भोजन, आवागमन आदि की सुविधा ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से दी जाएगी। इतना ही नहीं, स्थानीय पुलिस थाने में भी इन्हें जोड़ा जाएगा। वहीं जरूरत के अनुसार गाइड भी मुहैया करवाए जाएंगे। बताते चले कि Bihar से बाहर के पर्यटकों के लिए पर्यटन विभाग की वेबसाइट पर इन केंद्रों से जुड़ी जानकारियां अपलोड की जाएगी, जिससे बाहरी पर्यटकों को भी सभी जानकारी एक जगह मिल सकेगी। Bihar में mobile app के जरिए मिलेगी सड़क दुर्घटना की पूरी जानकारी। Bihar में अब एक mobile app सड़क दुर्घटना से संबंधित सभी जानकारियों को बता देगा। इससे न सिर्फ दुर्घटना का शिकार हुए चालक या गाड़ी सवार की सभी जानकारी मिलेगी, बल्कि पुलिस को भी अनुसंधान करने में सुविधा होगी। बताते चले कि इस ऐप का नाम integrated road accident database है, जिसमें सड़क दुर्घटना से संबंधित तमाम डेटा इकट्ठा रहेंगे। यह ऐप शुरू हो चुका है, जिसमें गुरुवार को पहला केस भागलपुर जिले में एक शिक्षिका की सड़क दुर्घटना में जान चले जाने के बाद अपलोड किया गया। बताते चले कि आईआरडीए ऐप में सड़क दुर्घटना की तारीख, समय, जगह, उस समय का मौसम, गाड़ी सवार लोगों की जानकारी, दुर्घटना की गंभीरता, गाड़ी की जानकारी समेत कई जानकारियां बिंदुवार अपलोड किए जाएंगे। साथ ही बड़ी दुर्घटना होने पर पुलिस, परिवहन और रोड कंस्ट्रक्शन विभाग के अधिकारी इस एप्लीकेशन पर दी गई जानकारी के आधार पर जांच करेंगे। पंद्रह दिनों के भीतर इन अठारह जिलों में होगा जमीन का सर्वे। Bihar के अठारह जिलों में जमीन सर्वे का काम इस महीने के अंतिम सप्ताह के अंदर शुरू हो सकता है, जिसको लेकर भू अभिलेख एवं परिमाप निदेशालय ने सारी तैयारी कर ली है। वहीं इन संबंधित जिलों के डीएम सह बंदोबस्त पदाधिकारियों को भी अपने अपने जिले में सर्वे से पहले होने वाले काम को शुरू करने का निर्देश दे दिया गया है। आपको बता दें कि पहले चरण में राज्य के बीस जिलों में सर्वे का काम लगभग खत्म होने वाला है, तो वहीं अब दूसरे चरण में अठारह जिलों में सर्वे का काम भी इसी महीने में शुरू हो जाएगा, जिसके तहत पटना, मुजफ्फरपुर, गया, भागलपुर, भोजपुर, सारण, दरभंगा, औरंगाबाद, कैमूर, बक्सर, वैशाली, रोहतास, पूर्वी चंपारण, मधुबनी, समस्तीपुर, सिवान, गोपालगंज और नवादा में विशेष सर्वेक्षण और बंदोबस्त कार्य शुरू होंगे। सर्वे के काम के लिए हर जिले में बंदोबस्त कार्यालय भी बनाए जाएंगे, जहां पर राजस्व से संबंधित आंकड़ों को जुटाया जाएगा।
Ghorghat पुल के उद्घाटन के लिए करना पड़ सकता है इंतजार। Bihar के पूर्वी क्षेत्र में बसे भागलपुर और मुंगेर की सीमा निर्धारण करने वाले Ghorghat पुल के उद्घाटन के लिए थोड़ा और इंतजार करना पड़ सकता है। जानकारी के मुताबिक आज इस पुल का उद्घाटन हो जाना था, मगर इसको लेकर कोई दिशा निर्देश पटना के पुल निर्माण निगम या एनएच डिवीजन को नहीं मिली, जिस कारण से Ghorghat पुल पर वाहन परिचालन में कुछ और वक्त लग सकता है। इस संबंध में पुल निर्माण निगम की साइट इंजीनियर का कहना है कि बढ़ते Corona मामलों के कारण उद्घाटन की तारीख आगे बढ़ाए जाने की संभावना है। हालांकि आज से इस नए पुल पर छोटे गाड़ियों के परिचालन को ट्रायल के लिए खोला जा सकता है। वहीं एनएच विभाग के इंजीनियरों का कहना है कि मुंगेर पुल के साथ ही इसका उद्घाटन होना था। ऐसे में मुंगेर पुल के कुछ बचे काम पूरा होने के बाद उद्घाटन होना संभव है। Bihar वासियों को अभी नहीं मिलेगी ठंड से राहत। अमूमन मकर संक्रांति के बाद से वातावरण में हल्की गर्माहट आने लगती है, लेकिन फिलहाल संक्रांति का पर्व बीत चुका है, फिर भी ठंड जस की तस बनी हुई है। खासकर कि Bihar में इन दिनों कई मौसमी प्रभाव के कारण पारा में लगातार गिरावट आ रही है, जिससे ठंड और कनकनी बढ़ती जा रही है। आपको बता दें कि यह आलम अभी तीन से चार दिनों तक और रहने वाला है, क्योंकि मौसम विज्ञान केंद्र पटना के वैज्ञानिकों ने बताया है कि अगले तीन से चार दिनों तक राज्य का मौसम शुष्क रहने की संभावना है, जिससे अलग अलग शहरों के तापमान में दो से तीन डिग्री तक गिरावट आ सकती है, जिससे ठंड में बढ़ोतरी होगी। आपको बता दें कि बीते दिन भी कई जिलों में 10 डिग्री से नीचे तापमान रिकॉर्ड किया गया, जिनमें पश्चिमी चंपारण, मोतिहारी, गोपालगंज, सीतामढ़ी, अररिया, खगड़िया, सिवान में पारा 10 डिग्री से कम रहा। वहीं अगले 24 घंटे को लेकर किए गए अनुमान के मुताबिक राज्य के उत्तरी भागों में कुछ जगहों पर घना कोहरा छाए रहने की संभावना है। हालांकि बारिश को लेकर कोई भी आसार नहीं बन रहे हैं। CBSE से दसवीं बोर्ड परीक्षा देने वाले विद्यार्थी ध्यान दें। Bihar के वैसे छात्र छात्राएं जो CBSE बोर्ड से इस साल दसवीं बोर्ड देने वाले हैं, उनके लिए ध्यान देने योग्य खबर है। इस बार CBSE दसवीं बोर्ड टर्म टू परीक्षा में विज्ञान विषय से केवल पंद्रह ही सवाल पूछे जाने वाले हैं, जिनमें सभी प्रश्नों के उत्तर देना अनिवार्य रहेगा। बताते चले कि इस पेपर को तीन पार्ट में बांटा जाएगा। इनमें पहले पार्ट में सात सवाल होंगे जो कि प्रत्येक दो दो मार्क्स के होंगे, जबकि दूसरे पार्ट में छह सवाल रहेंगे जो तीन तीन नंबर के रहने वाले हैं। वहीं तीसरे भाग में मात्र दो सवाल रहेंगे जो कि केस पर आधारित रहेंगे। ये दोनों ही चार चार नंबर के होंगे। कुल मिलाकर 40 मार्क्स के इस पेपर में भी वस्तुनिष्ठ प्रश्न नहीं होंगे और पेपर सॉल्व करने में वक्त भी मिलेगा। बताते चले कि CBSE सैंपल पेपर जारी कर चुका है। ऐसे में विज्ञान विषय की तैयारी के लिए छात्र सैंपल पेपर सॉल्व कर सकते हैं। Bihar के मेडिकल कॉलेज में आज से शुरू है नामांकन। सूबे के सभी मेडिकल कॉलेज, वेटरनरी कॉलेज और डेंटल कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए आज से रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। इसके तहत Bihar संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा बोर्ड ने काउंसलिंग के कार्यक्रम को घोषित कर दिया है, जिसके आधार पर ही राज्य के विभिन्न सरकारी और निजी मेडिकल कॉलेज में नीट पास छात्र छात्राओं का एडमिशन हो सकेगा। आपको बता दें कि रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया पूरी तरह से ऑनलाइन है। नीट पास परीक्षार्थी 22 जनवरी तक ही अपना रजिस्ट्रेशन और शुल्क भुगतान करवा सकते हैं, जिसके बाद 23 जनवरी को आवेदनों में सुधार किया जा सकता है। वहीं 24 जनवरी को पंजीकृत छात्रों के रैंक कार्ड और मेरिट लिस्ट जारी कर दिए जाएंगे, जिसके बाद ही विभिन्न मेडिकल कॉलेज में सीटों का आवंटन भी कर दिया जाएगा। आपको बता दें कि बोर्ड की वेबसाइट पर सात स्टेप में रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं। वहीं अभ्यर्थियों को डॉक्यूमेंट में नीट का प्रवेश पत्र, स्कोर कार्ड, मैट्रिक इंटर का सर्टिफिकेट, निवास प्रमाण पत्र, छह पासपोर्ट साइज फोटो और आधार कार्ड लग रहा है।
Bihar के इन सात रेलवे स्टेशन से यात्रा करने में होगा extra खर्च। यात्रीगण कृपया ध्यान दें, अगर आप भी Bihar के इन सात स्टेशनों से यात्रा की शुरुआत करेंगे तो आने वाले समय में आपको थोड़ा extra खर्च अपनी जेब से करना पड़ेगा। इसके तहत जो किराया तय है वो देना ही पड़ेगा, साथ ही कुछ अतिरिक्त शुल्क भी चुकाने होंगे। आपको बता दें, ये सात स्टेशन राजेंद्र नगर टर्मिनल, गया, मुजफ्फरपुर, बेगूसराय, सीतामढ़ी, दरभंगा और बरौनी जंक्शन है। दरअसल पूर्व मध्य रेल के इन सातों स्टेशनों को पुनर्विकास योजना के तहत रीडेवलप करने की तैयारी हो रही है। इस कारण से ही स्टेशन डेवलपमेंट चार्ज के तौर पर यात्रियों से अतिरिक्त शुल्क लिया जाएगा। जानकारी के अनुसार ये फीस अलग अलग क्लास के यात्रियों के लिए अलग अलग होगी। इस संबंध में रेलवे ने सर्कुलर जारी कर दिया है, लेकिन ये कब से लागू होगा ये अभी तय नहीं हुआ है। आपको बता दें, ये शुल्क स्टेशन के रीडेवलप होने के बाद ही लिया जाएगा। आपको ये भी बता दें कि Bihar के इन सात स्टेशनों को वर्ल्ड क्लास स्टेशन के रूप में तैयार किया जाना है। Corona से जान खोने वाले मरीजों की होगी वेरिएंट जांच। देश भर में Corona से होने वाली जान गंवाने वालों की संख्या को देखते हुए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने वर्तमान गाइडलाइन में थोड़ा बदलाव किया है, जिसके तहत वैसे मरीज जिनकी जान Corona संक्रमण से चली जाएगी उनकी कोविड वेरिएंट का पता जांच किया जाएगा। इसके तहत ऐसे मरीज के शव का नमूना लेकर वेरिएंट का पता लगाया जाएगा। बताते चले कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से यह निर्देश Bihar समेत तमाम राज्यों के स्वास्थ्य विभाग और सिविल सर्जन कार्यालय को मिल चुका है। इसके तहत Bihar में भी यह निर्देश अपनाया जाएगा। इसके तहत ही Corona संक्रमित मरीजों की जीनोम Corona संक्रमण के कारण जान गंवाने वालों की जीनोम सीक्वेंसिंग कराई जाएगी, जिससे यह पता लगाया जा सकेगा कि उक्त संक्रमित की जान डेल्टा, Omicron या फिर किसी अन्य वेरिएंट से गई है। हालांकि आपको बता दें कि Bihar के स्वास्थ्य अधिकारियों का कहना है कि अब तक जिन मरीजों की जान गई है उन्हें पहले से पुरानी बीमारी थी। अब मुखिया और वार्ड सदस्य देंगे Corona से जुड़ी सारी जानकारी। Bihar में Corona के बढ़ते मामलों को देखते हुए सरकार अब जनप्रतिनिधियों का सहारा ले रही है, जिसके तहत अब गांव में मुखिया और वार्ड सदस्य लोगों को फोन करके Corona संक्रमण से जुड़ी जानकारी लेंगे, जिसके तहत मुखिया और वार्ड सदस्य अपने वोटरों को रैंडम फोन करके उनके स्वास्थ्य की जानकारी लेंगे। इस दौरान उक्त व्यक्ति संक्रमित पाया जाएगा तो उसे अस्पताल में भर्ती कराने की जरूरत होने पर मदद भी की जाएगी। आपको बता दें कि इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग ने सभी जिलों के डीएम को दिशा निर्देश भेजकर जनप्रतिनिधियों से सहयोग लेने और Corona संक्रमण को रोकने के लिए जमीनी स्तर पर काम करने को कहा है। इसके तहत ही गांव स्तर पर कमेटी का निर्माण किया जाएगा, जिसमें पांच महिलाएं और दस पुरुषों को शामिल करने का फैसला लिया गया है। कमेटी में शामिल महिला पुरुषों को बीमारी से बचाव के लिए ट्रेन भी किया जाएगा। शराबबंदी पर भाजपा ने JDU पर बोला हमला। Bihar के नालंदा जिले में जहरीली शराब से ग्यारह लोगों की जान चले जाने पर भाजपा ने सीएम नीतीश की पार्टी JDU पर हमला बोला है, जिसके तहत Bihar प्रदेश भाजपा अध्यक्ष संजय जायसवाल ने लंबे चौड़े फेसबुक पोस्ट में शराबबंदी कानून से लेकर पुलिस और अन्य अधिकारियों पर सवाल उठाए हैं। तो वहीं JDU नेताओं ने उन, उन्होंने ये भी पूछा है कि क्या ग्यारह मृतकों के पूरे परिवार को जेल भेज दिया जाएगा। वहीं उन्होंने ये भी कहा कि नालंदा प्रशासन के द्वारा इन ग्यारह लोगों के जान जाने के पीछे की वजह अजीबोगरीब बीमारी से होने को बताना अनुचित है। इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि शराबबंदी को जड़ से खत्म करने के लिए प्रशासन, पुलिस और माफिया की तिकड़ी को समाप्त करना होगा। उत्तर प्रदेश में एनडीए से अलग हुआ JDU. उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में JDU अब अपने दम पर चुनावी मैदान में उतरने वाला है, भाजपा के साथ मिलकर। हालांकि इससे पहले चुनाव में उतरने की बात हो रही थी, लेकिन सीट शेयरिंग को लेकर बात नहीं बनने की वजह से अब अकेले चुनावी मैदान में उतरने का फैसला लिया गया।
JDU के उत्तर प्रदेश प्रभारी केसी त्यागी ने इस बात की जानकारी दी और कहा कि मंगलवार को लखनऊ में पार्टी की होने वाली बैठक में यह तय होगा कि JDU कितनी सीटों पर अपने प्रत्याशियों को उतारेगी। बैठक में वो खुद ही मौजूद रहने वाले हैं। JDU एनडीए का एक महत्वपूर्ण अंग है और ऐसे में यूपी विधानसभा चुनाव में उम्मीद थी कि दोनों पार्टियां साथ में उतरेगी, लेकिन सीटों को लेकर समीकरण नहीं बैठने के कारण अब दोनों पार्टी के रास्ते अलग अलग है। राजद ने Bihar की सरकार गिरने का किया बड़ा दावा। राज्य के सबसे बड़े विपक्षी दल राजद ने Bihar की नीतीश सरकार को लेकर बड़ा दावा किया है। इसको लेकर राजद के प्रदेश प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने कहा कि यह महीना Bihar सरकार के लिए भारी जाने वाला है, क्योंकि जिस तरह से JDU और भाजपा एक दूसरे को अपमानित कर रहे हैं, ऐसे में साफ है कि Bihar की एनडीए गठबंधन वाली सरकार जल्द ही गिरने वाली है। आपको बताते चले कि Bihar में भाजपा और JDU के बीच बीते एक सप्ताह से सम्राट अशोक वाली घटना को लेकर आरोप प्रत्यारोप तो जारी ही है। वहीं अब उत्तर प्रदेश चुनाव में भी JDU ने भाजपा के खिलाफ चुनाव लड़ने की घोषणा कर दी है। इतना ही नहीं, शराबबंदी के मुद्दे पर भी दोनों दलों के नेताओं के जुबान आपस में नहीं मिल रहे हैं। ऐसे में Bihar के विपक्षी दल ये दावा कर रहे हैं कि एनडीए गठबंधन वाली सरकार टूट सकती है। Pankaj Tripathi ने शादी की सत्रहवीं सालगिरह पर शेयर की पत्नी के साथ थ्रोबैक तस्वीरें। Pankaj Tripathi अपने दमदार अभिनय के लिए जाने जाते हैं। फिल्म हो या वेब सीरीज, अपने हर किरदार में वो जान डाल देते हैं, चाहे उनका रोल छोटा ही क्यों ना हो, वो अपनी छाप जरूर छोड़ जाते हैं। पिछले कुछ सालों से Pankaj Tripathi लगातार काम में व्यस्त है। फुर्सत मिलते ही वो अपने परिवार के साथ वक्त बिताना पसंद कर रहे हैं। शनिवार को उनकी शादी को सत्रह साल हो गए। इस मौके पर उन्होंने सोशल मीडिया पर पत्नी मृदुला त्रिपाठी के साथ की तस्वीर शेयर की। इसमें से कुछ तस्वीरें उनकी शादी के वक्त की है। वेडिंग एल्बम से साझा की गई फोटोज में मृदुला लाल रंग के जोड़े में दुल्हन बनी नजर आ रही है। वो शर्माती हुई Pankaj Tripathi के गले में जयमाला डाल रही है। कोहली के नाम उनके बचपन के दोस्त ने किया भावुक ट्वीट। दक्षिण अफ्रीका से टेस्ट हारने के बाद बीते दिन विराट कोहली ने बड़ा ही चौंकाने वाला फैसला ले लिया। टेस्ट कैप्टनसी से हटने के साथ ही कोहली अब भारत के कप्तान नहीं रहे। इस बड़े फैसले के बाद टीम इंडिया के तेज गेंदबाज और विराट के बचपन के दोस्त ईशांत शर्मा ने भावुक करने वाला ट्वीट किया। उन्होंने ट्वीट के जरिए कोहली के लिए कहा कि बचपन से ड्रेसिंग रूम में अब मैदान के अंदर और बाहर एक साथ साझा की गई सभी यादों के लिए धन्यवाद। हमने कभी नहीं सोचा था कि तुम हमारे कप्तान होंगे और मैं भारत के लिए सौ टेस्ट मैच खेलूंगा। हमने पूरे दिल से क्रिकेट खेला और चीजों ने अच्छी तरह से काम लिया। साथ ही उन्होंने लिखा है कि सबसे सफल टेस्ट कप्तानी के लिए बधाई और एक कप्तान के रूप में अद्भुत यादों के लिए धन्यवाद जो तुमने हमें दिया है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है राखी कुमारी, सोहेल खान, शिव शंभू, दीपक कुमार, मुकेश कुमार, संजय शाह, आर के पंडित, शंकर मुखिया, नुनू कुमार, बादल कुमार, चिरंजीवी। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार विराट कोहली द्वारा टीम इंडिया की कैप्टनसी छोड़ने का फैसला सही है या नहीं? अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।